Hi friends, welcome back to my channel Arifa fashion designer. आज इस वीडियो में हम मशीन कैसे यूज़ करते हैं उस बारे में जानेंगे। देखिए, मैं आपको सबसे पहले बॉबिन फिल करना बताऊंगी। देखिए, हम थ्रेड के एक एंड को अपनी थंब से इस तरह होल्ड करते हुए एक से दो राउंड इस तरह हम थ्रेड को घुमाएंगे ताकि वो अच्छे से होल्ड हो सके। देखिए, इस तरह से हम बॉबिन को घुमाएंगे और थ्रेड को अपनी ओर लेंगे। देखिए, हम स्क्रू ड्राइवर से फिल करेंगे। बैलेंस व्हील को थोड़ा अपनी ओर घुमा करके स्टार्ट करिए। देखिए, थोड़ा टाइट होल्ड करिए फिल करते समय। देखिए, ये एक था मेथड बॉबिन फिल करने का। सेकेंड मेथड है, हम बॉबिन विंडर से फिल करेंगे। देखिए, बॉबिन को इस तरह से लगा करके नीचे की ओर प्रेस करके व्हील को घुमाएंगे और फिल करेंगे। देखिए, इस तरह से हमें बॉबिन को फिल करते समय थोड़ा ध्यान से थ्रेड को होल्ड करना होगा, थोड़ा टाइटली होल्ड करेंगे ताकि हमारे स्टिच अच्छे से आ सके। देखिए, अब हम बॉबिन केस में लगाएंगे। देखिए, इस तरह से ये जो स्लिट दिया हुआ है ना, उसमें से ऐसे निकाल करके देखिए इस तरह से हमें बॉबिन केस में बॉबिन को लगाना होगा और नीचे हम उसको लगाएंगे। देखिए, इस तरह हमें थंब से होल्ड करके नीचे लगाना है। थोड़ा ऐसा टक करके आवाज़ आएगी ना तो अच्छे से बैठ जाएगी वो। चलिए, अब हम थ्रेड किस तरह से डालते हैं वो देखेंगे। देखिए, थ्रेड को डालने के लिए यहाँ पर होल दिए हुए हैं, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड। हम ऊपर की ओर फर्स्ट होल से निकाल करके देखिए ये टेंशन डिस्क है ना, उसमें से इस तरह से निकालेंगे थ्रेड को। नेक्स्ट हम थ्रेड टेकअप लीवर में डालेंगे। देखिए, इसे अच्छे से होल्ड करने के लिए हम यहाँ पर जो साइड में दिया हुआ है उसमें से भी निकालेंगे थ्रेड को। देखिए, इस तरह से इसमें से भी हमें निकालना है।
नेक्स्ट है हमारा नीडल में थ्रेड डालना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल Arifa Fashion designer को। चलिए हम बढ़ते हैं हमारे थ्रेड की ओर। देखिए हमें इस तरह से निडल से थ्रेड इस ओर से इस ओर ले जाना है। देखिए थोड़ा आप ध्यान से देख के डालिएगा। नेक्स्ट है हमारा बॉबिन केस से थ्रेड को ऊपर की ओर लेने, लेंगे हम। देखिए इस तरह बैलेंस व्हील को घुमा करके नीचे की ओर से थ्रेड ऊपर की ओर लेंगे। देखिए हम दोनों थ्रेड इस तरह से होल्ड करके पीछे की ओर ले जा करके प्रेशर फुट को नीचे की ओर रखेंगे। देखिए मैं आपको थोड़ा स्टिच करके भी बता दूंगी कि हम किस तरह से स्टिचिंग करते हैं। देखिए इस तरह हम थ्रेड को कट करेंगे साइड से। देखिए आप देख सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.